एक तरफा प्यार में अंकिता को जिंदा जलाने वाला अगर हिरासत में मुस्कुरा कर चलता है सीना चोड़ा करके चलता है तो जारकंड की हेमन सोरेन सरकार और वहां की पुलिस के लिए डूब मरने की बात है एक लड़की को जिन्दा जलाने वाला शारुप नाम का ये दरिंदा अगर शारुप खान के अंदाज में चलता है तो सवाल उपता है कि जारकंड पुलिस ने इस दरिंदे को कानून के डर का एसास क्यों नहीं कराया शारुप की हसी दिखाती है कि उसे अपने किये पर कोई पश्तावा नहीं है और ये हसी जारकंड की हिमन सोरेन सरकार को भी संदेश देती है कि अपने पुलिस अधिकारियों को सक्त संदेश दीजी ज़स साहब जब फैसला सुनाएंगे तब सुनाएंगे पहले पुलिस की पुष्टाच में इस हसी का इलाज जरूरी है क्योंकि ये हसी सिस्टम और सरकार का मजाथ उडाने वाली और बेटियों के दर्द को महसूस करने वालों के दिलों पर खंजर चलाने वाली है